श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। बुरहानपुर में अश्वत्थामा शिवमहापुराण कथा गुरुजी द्वारा बाची जा रही है। आज कथा का दूसरा दिन था। आज कथा में गुरुजी ने उपाय बताए, वह उपाय इस वीडियो के माध्यम से आपको सुनने को जानने को मिल जाएंगे। बहुत अच्छे उपाय है। पूर्णिमा का दिन है, पूर्णिमा के दिन रविवार के दिन उपाय को आप जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो स्वागत है moditi official channel पर। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव और बोल बम का नारा है बाबा एक सहारा जरूर टाइप कीजिएगा। पहला उपाय, बुरहानपुर की कथा में अश्वत्थामा शिवमहापुराण कथा में गुरुजी ने एकदम नया उपाय बताया है। जब आपके बच्चे आपके बात नहीं मानते हैं, गलत संगत में चले गए, मांस मदिरा कर रहे हैं, वेश्यावृत्ति कर रहे हैं, जुआ सट्टा खेल रहे हैं, आपकी बिल्कुल भी बात नहीं सुनते, आप समझाते हो पर आपकी बात उनको बुरी लगती है, कोई और उनको समझाता है तो वो अच्छा लगता है पर वो आपकी बात नहीं मान रहे हैं। यकीन मानिए ऐसे ही होता है, अपने बच्चे अपनी बात नहीं मानते। आप बहुत परेशान हो गए, आप उनको विवाह के लिए समझा रहे हो, नौकरी के लिए समझा रहे हो, पर वो नहीं मान रहे हैं। तो इस उपाय को अवश्य कीजिएगा। कल पूर्णिमा का दिन है, पुष्य नक्षत्र है, आप कल ही इस उपाय को कर लीजिएगा। देखिए क्या करेंगे, बेलपत्री की डंडी में पीछे एक डूंट होता है। जी हाँ, वैसे आप सबको पता है एक डूंट किसको कहते हैं, अगर नहीं पता है तो आप देखिए ये बेलपत्री है और ये पीछे का डूंट हम तोड़ते हैं तो इस टाइप से एक डूंट निकलता है पीछे का। इस डूंट को आपको अपने बच्चों के लिए बोलकर महादेव के मंदिर जाकर महादेव की सबसे छोटी पुत्री माँ अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित कर देना है। ठीक है, समर्पित करने के बाद उस ढूंढ को वापस उठाना है और उठाकर मंदिर के आसपास जहाँ भी बेलपत्री का वृक्ष हो वहाँ पर रखकर आ जाना है, समर्पित करके आ जाना है, नीचे रखकर जड़ में रखकर आ जाना। बस इतना सा यह उपाय। आप यकीन मानिएगा, करके देखिएगा, प्रैक्टिकल करके देखने में कुछ नहीं जाता है। विश्वास रखो, महादेव सब ठीक करेंगे। दूसरा उपाय, कर्जा मुक्ति के लिए। कर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और आप सोच रहे हो यार ये कर्जा तो हमारा चुक ही नहीं रहा है, क्यों ना हम सुसाइड कर लें। पर ऐसा मत सोचो, अगर मरना ही है मरोगे भी, अगले जन्म में भी गुरुजी ने कहा है कर्जा तो हमें जो कर बाकी है भोगना ही पड़ेगा, कर्जा चुकाना ही पड़ता है, चाहे वह इस जन्म में चुकाओ चाहे वह अगले जन्म में चुकाओ। तो ये बहुत अच्छा उपाय गुरुजी ने बताया है। देखिए, वट वृक्ष का जो पेड़ होता है, जी हाँ, वट वृक्ष का पेड़ आपको घर के आसपास कहीं भी देखने को मिल जाएगा। तो वट वृक्ष के नीचे जो भी भोलेनाथ की शिवलिंग रखी हो, अगर शिवलिंग नहीं भी रखी हो तो जो जड़ की मट्टियाँ रहती है उन्हीं को ही आप महादेव मान लीजिएगा, वो वटकेश्वर महादेव हो गए हैं। ठीक है, तो जो शिवलिंग विराजमान रहती है वटकेश्वर महादेव है, उनकी आपको पूजा अर्चना करना है। तिलक, त्रिपुंड बना दे, फूल समर्पित कर दे या फिर एक लोटा जल समर्पित कर दे। यकीन मानिएगा आप एक हफ्ते कंटिन्यू करके देखना, आपका जो भी कर्जा है वो महादेव धीरे धीरे चुका ही देंगे। बहुत अच्छा उपाय है।
तीसरा उपाय देखिए, अगर कोई कार्य आपका काफ़ी समय से अटका पड़ा हुआ है और आप बहुत परेशान हो गए, वह कार्य आपका होता ही नहीं है, आप सोच रहे हो ये कार्य हो जाए, आप सोचते बहुत हो कि ये कार्य हो जाएगा, अब तो हो ही जाएगा, पर वो होते होते भी अपूर्ण हो जाता है, पूरा नहीं हो पाता है, आप बहुत परेशान हो गए हो, वो चाहे कोई भी आपका कार्य हो, चाहे विवाह को लेकर हो, नौकरी को लेकर हो, व्यापार को लेकर हो, कोई भी आपका कार्य, नया मकान खरीदना क्यों ना हो, जो अटके हुए कार्य के लिए किया जाता है उपाय। इस उपाय को आप पूर्णिमा के दिन करिएगा, रविवार के दिन पूर्णिमा तिथि है। आप क्या करोगे, सात बेलपत्री लोगे। जी हाँ, कितनी बेलपत्री? सात बेलपत्री। सात बेलपत्री में से आपको लेकर महादेव के मंदिर जाना है पहले तो, ठीक है। महादेव के मंदिर पहुंचकर सात बेलपत्री में से पांच बेलपत्री आपको शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। जी हाँ, बाबा के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना। अब हमारे पास बची है दो बेलपत्री, ठीक है। एक बेलपत्री आपको चढ़ाना है महादेव की सबसे छोटी पुत्री माँ अशोक सुंदरी के स्थान पर। डंडी का भाग कहाँ आएगा? जहाँ से जल बह के जाता है उस दिशा में करना, ठीक है। फिर एक बेलपत्री जो बचेगी उस बेलपत्री को आपको क्या करना है, महादेव के नंदी मंदिर के सामने या शिवलिंग के सामने नंदी जी विराजमान रहते हैं, जी हाँ, तो नंदीश्वर के ऊपर आपको एक बेलपत्री आपको समर्पित कर देना है। तो सातों बेलपत्री आपने समर्पित कर दी है। समर्पित करने के बाद, बाबा से प्रार्थना करने के बाद जब मंदिर से बाहर निकलोगे तो महादेव की जो चौखट होती है, जी हाँ, पूरे मंदिर की चौखट नहीं, जो महादेव की चौखट हो, वहाँ पर आपको एक दीपक प्रज्वलित करना है, अपनी मनोकामना बोलना है, दहलीज पे दीपक लगाना, दो क्षण वहीं बैठना, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का स्मरण करना, या नमः शिवाय ओम, या पुरुष कर रहे तो ओम नमः शिवाय और महिला कर रही है तो नमः शिवाय ओम का स्मरण करना और फिर अपने घर की ओर आ जाना। यकीन मानिएगा जो भी कार्य आपका अटका पड़ा हुआ है वो तुरंत पूरा होगा ही होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम तो अवश्य लिखिएगा।